Hello everyone, subscribe कीजिए Kitchen Hub को और बेल आइकन को दबाइए मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ दूध पिट्ठी। दूध पिट्ठी तो आप सबको पता ही होगा, लेकिन मैं ये कोई आटे का dudhpithi नहीं बनाने जा रही हूँ। मैं बनाने जा रही हूँ रेडीमेड dudhpithi, जिसको इंग्लिश में डाइट राइस भी कहा जाता है। ये आसानी से किसी भी किराने स्टोर में मिल जाता है और ये बहुत सस्ता भी होता है। देखिए इसका टेक्सचर कितना क्रीमी और देखने में कितना डिलीशियस लग रहा है। आप इसे एक बार बनाएंगे मेरे मेथड से तो आप इसे हमेशा खाना पसंद करेंगे और मेहमानों के लिए तो ये बहुत इजी होता है बनाना। तो चलिए देख लेते हैं। ये मैंने मार्केट से लिया है दो पैकेट dudhpithi यानी डाइट राइस। ये दस रुपये का पैकेट होता है, बहुत ही सस्ता होता है और एक पैकेट में सौ ग्राम होता है। तो मैंने दो पैकेट लिया है, लेकिन बनाया है मैंने डेढ़ पैकेट है यानी डेढ़ सौ ग्राम। ये सूजी का बना होता है। आप देख लीजिए, मैं आधा पैकेट बचा के रख ले रही हूँ और डेढ़ पैकेट का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि बनने के बाद ये बहुत फूलता है। तो आपको जितना ज़्यादा बनाना है उतना ज़्यादा आपको दूध लेना पड़ेगा। तो इसे मैं डाल रही हूँ cooking ऑयल में। इसे हमें कर लेना है ब्राउन, बहुत अच्छे से इसको ब्राउन कर लेना है जब तक इसका कलर चेंज ना हो। तो देखिए इसका कलर चेंज हो चुका है, बहुत अच्छे से ब्राउन हो चुका है। तो अब मैं इसका फ्लेम बंद कर दूंगी, क्योंकि इसमें इतना हीट होता है कि ये बनने के बाद भी पकता रहता है, तो ये और ज़्यादा डार्क हो जाएगा। यहाँ पे मैंने लिया एक पैन, उसमें मैंने डाला चार सौ एम एल पानी, एक गिलास करीब। यहाँ पे तीन छोटी इलायची जिसके मैंने सिरा को खोल दिया है। इसमें बॉयल आने के बाद मैं डाल रही हूँ dudhpithi यानी डाइट राइस। इसमें डायरेक्ट पानी में डालना है, बहुत आसान है बनाना। पानी में बॉयल आ जाए फिर डालना है। अब इसे तीन से चार मिनट के लिए पकाना है पानी में ही। तो ये हमारा पक रहा है, देखिए अब ये गाढ़ा होने लगा है। ये पकने के बाद चार गुना फूल जाता है और बहुत ही गाढ़ा हो जाता है। पहले मैं इसे पानी में पका रही हूँ, फिर अब मैं डाल रही हूँ दूध। ये फुल क्रीम दूध है, बहुत ही गाढ़ा दूध है। और ये मैंने दूध के ऊपर का मलाई जो था उसे ले लिया था। आपके पास मलाई हो तो लीजिए, वरना स्किप कर दीजिए। लेकिन हाँ, इसमें फुल क्रीम दूध ही यूज होगा तो ये बहुत ही क्रीमी बनता है। अगर आप पतला दूध ले रहे हैं, रेगुलर दूध, तो इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल मत कीजिए। उसी गिलास में मैंने आधा गिलास से कम पानी ले लिया था। ये दूध बहुत गाढ़ा होता है और इसको पकाना है आठ से दस मिनट धीमे आंच पे। बीच-बीच में आप इसको चलाते रहें, जलने का डर इसमें नहीं होता है।
तो इसे तब तक पकाना है जब तक ये पूरी तरह से गल जाए। अगर बीच में अगर आपको लगे कि ये बहुत गाढ़ा हो चुका है और अभी तक गला भी नहीं है, अच्छे से नहीं पका हुआ है, तो आप इसमें दूध और पानी डाल सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरा बहुत अच्छे से दूध पिट्ठी पक चुका है। तो यहाँ पे मैंने लिया है आठ टेबल स्पून चीनी। डेढ़ पैकेट के लिए मैंने आठ टेबल स्पून चीनी लिया है। ये परफेक्ट मीठा बनता है। अगर आप चीनी कम या ज़्यादा खाते हैं तो अपने हिसाब से रख सकते हैं। देखिए ये बहुत गाढ़ा हो गया और अपने साइज से चार गुना ज़्यादा बढ़ गया है, इसीलिए इसमें दूध और पानी का ज़्यादा इस्तेमाल होता है। देखिए हमारा दूध पिट्ठी बन के बिल्कुल रेडी है। आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ channel को subscribe कीजिए और लाइक कीजिए और recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए। और मेहमानों के लिए तो एक बहुत ही अच्छा स्वीट डिश है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। मैंने इसे बनाया है दोस्ती रोटी के साथ। आप इसे पराठे, पूड़ी, प्लेन रोटी, दोस्ती रोटी के साथ खा सकते हैं। और आपको जानना है कि दोस्ती रोटी कैसे बनती है तो आप मुझसे comment बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसकी recipe डालूँगी। बच्चे बूढ़े सभी को पसंद आने वाला है ये recipe, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।